सर्दियों में आती हैं ढेर सारी सब्जियाँ और उसी से बनती हैं ढेर सारी नई रेसिपीज़। आज मेरा व्रत था तो मैंने सोचा कुछ ऐसा बनाया जाए जिससे मुझे खाने से बिल्कुल भी रिग्रेट फील ना हो। तो ना तो बहुत मीठा और ना ही बहुत ज़्यादा घी की आपको इसे बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। आज मैं लाई हूँ आपके लिए बिल्कुल डिफरेंट और यूनिक एकदम हंड्रेड परसेंट नई रेसिपी। ये है शकरकंदी के स्टफिंग वाले लड्डू, जिसे बनाने में ना तो शक्कर खाने का रिग्रेट होगा और ना ही बहुत ज़्यादा घी खाने का। तो यहाँ मेरे पास एक शकरकंदी बची हुई थी तो मैंने इसे अच्छे से बाहर से वॉश कर लिया है और यहाँ थोड़ा सा पानी मैंने कुकर में लिया है और इसे हम तीन से चार सीटी आने तक अच्छे से उबाल लेंगे। बहुत अच्छे से ये पक गई है। एक बार आप इसे नाइफ या किसी स्टिक से चेक कर सकते हैं। ये बहुत अच्छे से पककर तैयार हो गई थी। शकरकंदी जब अच्छे से ठंडी हो जाए तो उसके बाद उसका छिलका निकाल लेंगे। तो सर्दियों में ना जो मीठी मीठी शकरकंदी आती है, इसे ज़रूर खाना चाहिए। इसकी बहुत सारी रेसिपी मैं अपने घर में ट्राई करती हूँ। अगर आप इसकी और भी रेसिपी चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अब इस शकरकंदी को हम कर लेंगे ग्रेट। अगर आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं, पर ये बहुत ज़्यादा पल्पी हो जाएगी। इसके लिए हम इसे इस बड़े वाले ग्रेटर से ग्रेट कर रहे हैं। चाहे तो आप इस शकरकंदी को किसी भी मैशर से मैश कर सकते हैं। तो शकरकंदी तो ग्रेट होके तैयार है। तो अब मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है और अब इसमें डाल दिया है एक चम्मच के करीबन घी। बहुत ज़्यादा घी की हमें ज़रूरत नहीं है, बस एक चम्मच घी से इसका काम हो जाएगा। ग्रेट की हुई शकरकंदी को इसमें डालकर लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। शकरकंदी काफ़ी ड्राई होती है, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकती है और बहुत अच्छे से ये पककर तैयार हो जाती है। यहाँ देखिए घी होने की वजह से इसमें एक अच्छा सा मॉइस्चर आ गया है और ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है और इस तरीके से घी में भूनने से शकरकंदी में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, साथ ही साथ भुनी हुई शकरकंदी का अच्छा सा टेस्ट आएगा। और दो से तीन मिनट में ही ये बहुत अच्छे से पककर तैयार हो गई है। बिल्कुल इसने अपनी साइज़ छोड़ दी है और बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। साथ ही साथ आप यहाँ इस तरीके से टेस्ट कर सकते हैं, बिल्कुल ड्राई हो गई है। आपके पैन और चम्मच पर ये बिल्कुल भी स्टिक ना हो रही हो। इस तरीके की जब शकरकंदी हो जाएगी तब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और अब इसे अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे और ठंडा हो जाने के बाद ही हम इसमें एक बढ़िया सा ट्विस्ट देंगे। और अब यहाँ शकरकंदी अच्छे से ठंडी हो गई है। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच पिसी हुई शक्कर ली है। आप इसे बिना शक्कर के भी बना सकते हैं, ये उतने ही tasty बनते हैं। तो मैं तो भोग के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं इसे फीका नहीं बना रही हूँ। शकरकंदी में अपना ही एक स्वीटनेस होती है, जिसकी वजह से आप इसे बिना शुगर के भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। आप सभी से निवेदन है कि ऐसी यूनिक रेसिपी के लिए प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आपके लिए तो फ्री है, लेकिन इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है और साथ ही साथ कुछ नया करने की इंस्पिरेशन भी मिलती है। अलग सा टेस्ट देने के लिए यहाँ पर थोड़ी सी स्टफिंग बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए ये दो चम्मच के करीबन नारियल का बुरादा या डेसिकेटेड कोकोनट और साथ ही डाल देंगे इसमें थोड़े से काजू। तो मैंने यहाँ पर टुकड़ा काजू लिया है और थोड़े से इसमें कटे हुए पिस्ते डाल देंगे।
और एक मिनट के लिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे, जब तक इसमें हल्का सा गुलाबी कलर ना आ जाए। तो जो डेसिकेटेड कोकोनट है उसमें हल्का सा कलर जैसे ही चेंज होगा ना, हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे भी निकाल कर ठंडा कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हमारी दोनों चीज़ें तैयार हैं। तो सबसे पहले हम अपने हाथों पर अच्छे से घी लगा लेंगे और थोड़ा सा पोर्शन शकरकंदी का लेंगे और उसे फ्लैट कर देंगे। तो ढेर सारी स्टफिंग को बीच में रखेंगे और हल्के हल्के हाथों से इसे बंद कर देंगे, जैसे कि हम अपनी भरवा किसी भी कचौड़ी को बंद करते हैं, और हल्के हल्के हाथों से इसे रोल कर लेंगे। तो बढ़िया से हमारे बाहर से सॉफ्ट और अंदर से ढेर सारे क्रंच के साथ ये शकरकंदी के बहुत ही tasty से लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। और बाकी के सभी लड्डुओं को इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। ये सच में बिल्कुल डिफरेंट है और इसका टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब है। ये गोल गोल स्मूथ से बिल्कुल बटरी शकरकंदी के स्टफिंग वाले लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। इस विंटर में अगर शकरकंदी की यूनिक सी नई रेसिपी आपने अगर नहीं ट्राई की है ना, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है। जब मैंने इन लड्डुओं को सिंपली बनाया था ये इतने अच्छे नहीं लगे थे, लेकिन जब इन्हें मैंने स्टफ करके बनाया ये बहुत ही tasty लग रहे थे। थोड़ा सा गार्निश करके सुंदर सा बना लेती हूँ। तो ऊपर से मैंने वही डेसिकेटेड कोकोनट का जो मिक्सचर हमने भूना था उसको थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर डाल देंगे। और ये देखिए बहुत ही tasty, बहुत ही लाजवाब से ये लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। और देखिए मेरे बेटे ने तो सभी भगवानों को थोड़ा थोड़ा सा निकाल कर खिला दिया है कि कहते हैं ना बच्चे होते ही मन के सच्चे हैं। और इसी तरीके से मैं जब भी कुछ मीठा बनाती हूँ तो मेरा बेटा तुरंत से जाकर भोग लगाना शुरू कर देता है। अगर आपको आलू का हलवा बहुत पसंद है ना तो डेफिनेटली आपको ये लड्डू बहुत पसंद आने वाले हैं। तो दोस्तों शकरकंदी के ये स्टफिंग वाले लड्डू आपको कैसे लगे मुझे ज़रूर बताइएगा। आप सभी से निवेदन है, अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।